ये देख के कुछ याद आ रहा है? बचपन की यादें ताज़ा हो जाएंगी इस मुरमुरे की गच्चक को जब आप घर पे बनाएंगे। स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को फॉलो कीजिए और घर पे ही बनाइए ये क्रिस्पी कुरकुरी मुरमुरे की गच्चक। इसे खाते ही सारे मीठे भूल जाएंगे आप। चलिए बनाते हैं गच्चक। इसे बनाने के लिए एक पैन में हम डालेंगे डेढ़ कप मुरमुरे, यानी कि सौ ग्राम से थोड़े से ज़्यादा। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे रोस्ट करेंगे। कोशिश करिएगा फ्लेम को लो ही रखें ताकि जो रोस्ट हैं ये अच्छे से होंगे, प्रॉपर अंदर से सिकेंगे। और अगर आप हाई फ्लेम पर इसे सेकेंगे तो ये बाहर बाहर से गोल्डन ब्राउन कलर तो हो जाएगा पर अंदर से सिकेंगे नहीं ढंग से। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो इसे फॉलो ज़रूर कीजिएगा। छः से सात मिनट कम से कम आपको लगेंगे इसे रोस्ट करने में, पर धैर्य मत खोइएगा क्योंकि उसके बाद हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बहुत झटपट बन जाएगी। बीच बीच में आप एक दो बारी चेक कर लीजिएगा, एक दो दाने हाथ में लीजिएगा, दबा के देखिएगा, अगर ये अच्छे से चूरा हो रहे हैं तो मतलब मुरमुरे अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। छः से सात मिनट हो चुके हैं मुझे लगभग। देखिए जैसे हमें चाहिए थे बिल्कुल क्रिस्पी हो चुके हैं और कलर भी हल्का सा चेंज हो चुका है। अब इसे एक प्लेट में निकाल देंगे, थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने देंगे, ये और क्रिस्पी हो जाएंगे। अब जिस प्लेट में हमें मुरमुरे की गच्चक को सेट करना है उसे ग्रीस कर लेंगे। मैंने यहाँ पे एक बेकिंग ट्रे ली है, उसे पूरा अच्छे से घी से ग्रीस किया है। गुड़ की या चीनी की कोई भी गच्चक हो बहुत जल्दी सेट होती है, तो ये सारा काम आपको पहले करना है। अब एक पैन में आधा कप के करीब गुड़ लेंगे, इसे तोड़ेंगे अच्छे से या फिर ग्रेट कर लेंगे ग्रेटर की मदद से ताकि ये आसानी से मेल्ट हो जाए। मैंने यहाँ पे आधा टीस्पून के करीब घी भी ऐड किया है। घी से ना गच्चक में बहुत ही अच्छा शाइन आता है। और मैं यहाँ पे एक टेबलस्पून के करीब वाटर ऐड कर रही हूँ ताकि ये मेल्ट अच्छे से हो। लो फ्लेम पर इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। फ्लेम को ज़रूर लो ही रखना है, ध्यान रखिएगा, ये एक बहुत बढ़िया टिप है आपके लिए। गुड़ भी अच्छे से मेल्ट होगा और साथ के साथ जो आपकी गच्चक है वो भी बहुत कुरकुरी बनेगी। एक दो मिनट में हम चेक करते रहेंगे कि गुड़ रेडी है नहीं। उसके लिए क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे, उसमें ठंडा पानी ऐड करेंगे, एक दो ड्रॉप गुड़ जो मेल्टेड है ये वो ऐड करेंगे। एक दो सेकंड बाद इसे इकट्ठा करके देखेंगे, चेक करेंगे। देखिए अभी सॉफ्ट है, ये रेडी नहीं है जैसे हमें चाहिए। कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, एक दो ड्रॉप हम इस ठंडे पानी में ऐड करेंगे।
और अब इकट्ठा करके देखेंगे, देखिए बहुत अच्छे से ब्रेक हो रही है टॉफ़ी की तरह, तो रेडी है। इस टाइम पे हम ऐड करेंगे मुरमुरे जो हमने रोस्ट करके ऑलरेडी रेडी रखे हुए हैं और इसे मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को ऑफ कर दीजिएगा। है ना झटपट बनने वाली ये रेसिपी, पर झटपट ही आपको ये वाला स्टेप करना पड़ेगा, नहीं तो ये जम जाएगा। जैसे ही मिक्स हो तो जो हमने ग्रीस की हुई बेकिंग ट्रे है उसमें हम इसे ऐड कर देंगे। गच्चक अगर आपको मोटी चाहिए तो उस हिसाब से सेट कीजिएगा, पतली चाहिए तो लेयर को पतला रखिएगा। मैंने यहाँ पे गच्चक को थोड़ी सी मोटी रखा है तो इसके लिए मैंने इस ट्रे में इसे सेट किया है, नहीं तो आप प्लेट में भी सेट कर सकते हैं। इसे जल्द से जल्द स्पैचुला की मदद से या फिर स्पून की मदद से सेट कर देंगे। जैसे ही आप शेप सेट कर लें उसके बाद इस पर स्प्रिंकल कीजिएगा इलायची पाउडर, बादाम पिस्ता की कटिंग, साथ ही साथ डेजिग्नेटेड कोकोनट, यानी कि कोकोनट का बुरादा आता है बाज़ार से आसानी से मिल जाता है, वो इस पर ऐड कीजिए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। जिस भी शेप में आप इसे कट करना चाहते हैं वहाँ पे निशान लगा दीजिए, क्योंकि ठंडी होने के बाद ये कट नहीं हो पाएगी। तो मैंने यहाँ पे नाइफ़ की मदद से स्क्वायर पीसेस में इसे शेप दे ली है। अब इसे ऐसे ही थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए सेट होने के लिए। जैसे ही सेट हो जाए फिर सर्व कीजिए इसे। कुरकुरी और क्रिस्पी मुरमुरे की गच्चक अब आप घर पे आसानी से बना सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को फॉलो कीजिए। मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी, और ये भी लिख के आप बता सकते हैं कौन सी नेक्स्ट रेसिपी आप चाहते हैं जो मैं आपके लिए लेके आऊँ। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया Tasty recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.